सहारा प्रणाम, मैं हूं प्रीति पांडे। बड़ी बहस में आज हम बात करेंगे देश के सबसे हाईटेक शहरों में गिने जाने वाले बेंगलुरु की, जहां एक फेसबुक पोस्ट के बाद मंगलवार रात हिंसा भड़क उठी, जिसमें भारी नुकसान हुआ है। इस हिंसा में अभी तक तीन लोगों की जान गई है, जबकि सैकड़ों की संख्या में लोग जख्मी हुए हैं। पुलिस के मुताबिक कथित धार्मिक भावनाएं भड़काने वाले पोस्ट को शेयर करने के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इन सबके बीच बड़ा सवाल यह है कि बेंगलुरु शहर को किसने जलाया? बेंगलुरु में जो कुछ हुआ, क्या वो सुनियोजित था? इस हिंसा के पीछे किसका हाथ है? ये हिंसा है या साजिश? इससे जुड़े तमाम मसलों पर हम अपने खास कार्यक्रम बड़ी बहस में अपने खास पैनल्स के साथ विस्तार से चर्चा शुरू करेंगे। तो शुरू करते हैं बड़ी बहस। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में मंगलवार को छिड़ी हिंसा के पीछे रेडिकल इस्लामिक संगठन पी एफ आई के पॉलिटिकल विंग एस डी पी आई का हाथ माना जा रहा है। इस संबंध में पुलिस ने एस डी पी आई के नेता मुजम्मिल पाशा को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि इस साल फरवरी में हुई दिल्ली हिंसा के पीछे भी पी एफ आई का हाथ सामने आया था। बेंगलुरु में मंगलवार रात जबरदस्त हिंसा भड़क गई थी। आगजनी, पथराव और तोड़फोड़ को काबू करने के लिए पुलिस ने फायरिंग की, जिसमें तीन लोग मारे गए। वहीं हालात को देखते हुए बेंगलुरु में धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है और करीब डेढ़ सौ लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये हिंसा कांग्रेस विधायक श्रीनिवास मूर्ति के आवास पर तोड़फोड़ से शुरू हुई। विधायक के भतीजे के एक कथित भड़काऊ सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर बवाल उठा। उपद्रवियों ने बेंगलुरु के डी जे हली और के जी हली पुलिस थाना इलाके में जमकर नारे लगाए और तोड़फोड़ की। पुलिस कर्मियों को भी निशाना बनाया गया। बेंगलुरु के पुलिस कमिश्नर कमल पंत ने बताया कि साठ से ज्यादा पुलिसकर्मी इस घटना में घायल हुए हैं। इनमें एडिशनल पुलिस कमिश्नर भी शामिल हैं, जिन्हें अस्पताल भर्ती करा दिया गया है। पूरे बेंगलुरु में धारा एक सौ चौवालीस लगाए जाने के अलावा डी जे हल्ली और के जी हल्ली पुलिस स्टेशन के आसपास कर्फ्यू भी लगाया गया है। हिंसा को लेकर एक सी सी टी वी फुटेज भी सामने आया है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा ने ट्वीट कर हिंसा की निंदा की है, उपद्रवियों को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि कानून अपने हाथ में लेने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जिन्होंने पुलिस, मीडिया और लोगों पर हमला किया है, उन्हें किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। वहीं कर्नाटक के मंत्री सी टी रवि ने कहा है कि मेरा मानना है कि यह सुनियोजित दंगा है। सोशल मीडिया पर विवादित पोस्ट को डाले जाने के एक घंटे के बाद हजारों लोग एकत्र हो गए। विधायक के आवास और दो सौ तीन सौ वाहनों को क्षतिग्रस्त किया गया। हम इस मामले में सख्त कार्रवाई करेंगे। ये एक सुनियोजित घटना है, इसके पीछे एस डी पी आई का हाथ है।
ट्विटर में, फेसबुक में एक पोस्ट आने के बाद एक घंटे के अंदर हजारों लोग इकट्ठे हुई और फायर लगा दिए। आग आग लगा के बाद दो सौ तीन सौ व्हीकल डैमेज कर दिए, एम एल ए घर भी डैमेज कर दिया है, पूरा पूरा डैमेज कर दिया है। इसके पीछे दंगा करने का प्लान करके वे लोग आए हैं। We will take serious action. Some people, they think they are behind, uh, above the law. That type of mentality, we will curb, curb them.
तो सोशल मीडिया पर एक भड़काऊ पोस्ट और उसके बाद जल उठा बैंगलुरू शहर। हाईटेक शहर गिना जाता है पूरे देश में, और जिस तरीके से यहां पर बीती रात आगजनी हुई, हिंसा हुई, पुलिसकर्मियों को निशाना बनाया गया, जवाबी कार्रवाई में तीन लोगों की मौत, ये सब कुछ सवाल खड़े करता है कि एक पोस्ट एक घंटे के भीतर इतना भड़काऊ कैसे हुआ कि स्थिति ऐसी हुई कि पूरा बैंगलुरू शहर जल उठा। ये हालात सवाल करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि सब कुछ पहले से सुनियोजित था। हमारे साथ स्टूडियो में पैनल पे कुछ लोग जुड़ गए हैं। बी जे पी प्रवक्ता शिवम त्यागी जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अगर बात की जाए कांग्रेस से तो हमारे साथ सुरेंद्र सिंह राजपूत जी होंगे, हमारे साथ पूर्व I P S O P Sagar ji भी होंगे और साथ ही साथ वरिष्ठ पत्रकार ऋषि मिश्र हमारे साथ हैं। इस पूरे मुद्दे को लेकर के समझना चाहेंगे कि क्या वाकई जो कहा जा रहा है कि ये पूरा सुनियोजित था, जो दिल्ली में हुआ था वही तस्वीर बैंगलुरू में दोबारा कोशिश की गई थी। सबसे पहले शिवम जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। जिस तरीके से कहा गया, एक घंटे पहले पोस्ट आता है और उसके बाद अचानक से सैकड़ों की तादाद में लोग पहुंचते हैं, कांग्रेसी विधायक को निशाना बनाते हैं, उनके घर पर तोड़फोड़ शुरू की जाती है। हम ये क्यों ना माने कि पुलिस तंत्र फेल हो गया? सरकार तो आप ही की है वहां पर।
प्रीति जी देखिए, जब इस तरह की घटनाएं होती हैं, जैसा कि आपने देखा सिर्फ एक घंटे पहले एक विवादित पोस्ट गया, आप तमाम चीज़ें देखते हैं सोशल मीडिया पर, पचास तरह की चीज़ें चलती रहती है, चाहे वो किसी के हित के खिलाफ हो या अपने आप में बहुत गलत है, और आप किसी भी ईश निंदा के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म जी,
लेकिन एक घंटे पहले एक पोस्ट किया गया और उसके बाद सडनली एक हज़ार आदमी जो कि अलग अलग जत्थों में।
मैं मैं यही पूछना चाह रही हूँ, एक घंटे में तो इतनी सैकड़ों की तादाद में भीड़ नहीं आ जाती ना, इतने भी एक्टिव लोग नहीं है कि सोशल मीडिया पर एक पोस्ट आया, फेसबुक पर एक पोस्ट आया था, इन्होंने खुद को विधायक का भतीजा बताया और इसके बाद सैकड़ों की तादाद में लोग एक घंटे के भीतर विधायक के घर पहुंच गए हमला करने के लिए, आगजनी शुरू हो गई।
जी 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 देखिए, सबसे पहले ये लोग पहुंचे डीके पल्ली जो पुलिस स्टेशन है वहां पर वहां पर इन्होंने जाकर कहा कि उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। पुलिस ने कहा कि हम इसमें एफ I R कर रहे हैं उसी के साथ साथ इतनी देर में ही क्या हुआ कि एक दूसरा जत्था जो है विधायक के घर पर पहुंच गया और दूसरे पुलिस स्टेशन पर।
जी
शुरुआत वहां से हुई। जब बात एफ I R तक थी तो सारी चीजें थी, पुलिस लगातार बात कर रही थी, सारी चीजें चल रही थी, लेकिन सडनली क्या हुआ कि वहां पर जो बाहर वाहन थे उनमें आग लगानी शुरू कर दी गई और दूसरी तरफ अगर विधायक के घर के बाहर की बात करें तो वहां पर आग लगानी शुरू कर दी गई।
हम्म
सबसे पहले सिचुएशन में प्रथम दृष्टया अगर कोई भी चीज होती है तो पुलिस का काम होता है कि एफ I R करके कार्रवाई की जाए। आप क्या चाहते हैं कि मतलब आप एफ I R कराना चाहते हैं या इस देश की जनता को या प्रदेश की जनता को या फिर एक समूह को डराना चाहते हैं?
हम्म
यह पूरी तरह से प्रोपोगेट एंड प्लानिंग है। जहां तक आप इसे देखेंगे एक
मतलब आप मान रहे हैं कि प्लानिंग तो थी यहां पर, पुलिस तंत्र भी फेल हुआ।
बिल्कुल प्लानिंग थी। देखिए, जब आप इस तरह की प्लानिंग की बात करते हैं तो हर तरीके से चीजों को किया जाता है। अभी मैं अगर आ, सोशल मीडिया स्कैनिंग की ही बात करूं तो आप मानेंगे कि एक घंटे में कोई भी चीज को स्तर करके आगे लेकर आया जाएगा।
शिवम जी, जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ना, ये बंगलुरु की हैं, बीती रात की हैं, ये अचानक से नहीं हुआ होगा।
जी जी जी।
गाड़ियों को हवाले किया गया, जिस तरीके से ये तस्वीरें बयां कर रही हैं कि किस तरीके से पूरी प्लानिंग थी। पोस्ट हुआ और पोस्ट के एक घंटे के भीतर भीड़ आती है, सैकड़ों गाड़ियों को निशाना बनाया गया, विधायक के घर पर हमला होता है, पुलिस थाने तक नहीं बख्शे गए। तो ये तो साफ है कि स्ट्रैटेजी थी, प्लानिंग थी। यहाँ पर ऋषि मिश्र जी, मैं आपका पहले रुख कर रही हूँ, फिर इसके बाद मैं कांग्रेस से हमारे साथ जो प्रवक्ता हैं वो जुड़े, उनके साथ भी मैं पूछना चाहूंगी, क्योंकि उन्हीं की पार्टी के विधायक पर निशाना बनाया गया है। ऋषि जी, इस तरह की घटनाएं आपने देखी भी होंगी, आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, आपको क्या लगता है इस तरह के जब हमले होते हैं, हिंसा अचानक से भड़क जाती है, ये चुटकियों में तो नहीं होता। यहाँ पर एक घंटे के भीतर बहुत कुछ हो गया। जो तस्वीर हमने देखी है ये महज एक घंटे के बाद की तस्वीरें हैं जिसने परेशान कर दिया कि आखिर बंगलुरु में ऐसा बहुत सालों पहले कभी हुआ होगा, हाल फिलहाल में इस तरह की तस्वीर बेंगलुरु से कभी मैंने आती नहीं देखी थी, और अब जो तस्वीरें देख रही हूं तो परेशान कर रही हैं कि इस तरह की स्थिति बंगलुरु की।
देखिए दीप्ति जी, आपने अपने स्टार्टिंग में ही दिखाया है कि माननीय मंत्री जी का जो बयान है, सुनियोजित जैसे शब्दों का इस्तेमाल मंत्री जी ने किया है।
हम्म जी
सुनियोजित मतलब प्री प्लान, प्री प्लान किसी भी घटना को यदि अंजाम दिया गया है तो मेरा सवाल है वहाँ के वहाँ के पुलिस सिस्टम पे, पुलिस कमिश्नर साहब से सवाल आपको करना चाहिए कि जब सुनियोजित घटना है तो पूरा बेंगलोर पुलिस क्या कर रही थी, नंबर वन।
हम्म जी बिल्कुल
नंबर टू, दस बजे दस बजे विधायक राममूर्ति जी के घर पे हमला हुआ है, उसके बावजूद सुबह में, आज सुबह में भी हमला हुआ है।
जी हम्म
तो सुबह में हमला होने के काम ये है कि यदि रात में आप घटना विधायक विधायक घर पे हमला होता है, विधायक के घर के सामने जो कम से कम साठ से सत्तर गाड़ी है उसको जला दिया जाता है, तो पुलिस ने पुलिस ने या वहाँ के जो जो लॉ एंड ऑर्डर जो जिनके जिनके हाथ में था उन्होंने स्टेप क्यों नहीं लिया?
जी बिल्कुल। पुलिस का जो अपना खुफिया तंत्र है, पुलिस का अपना खुफिया तंत्र है और इसे कंट्रोल करने के लिए जो मैकेनिज्म का इस्तेमाल कर, आऊंगी आपके पास सर, दोबारा आऊंगी आपके पास, जो मैकेनिज्म पुलिस को इसमें इस्तेमाल करना चाहिए था वो तो दिख रहा है कि पुलिस विफल हुई है।
सु, सु, सुबह में सुबह में फिर जाके उसी विधायक के घर पे दोबारा हमला होता है, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पूरा कोलैप्स है। मैं, मैं
आ, सुरेंद्र जी, मैं आपका रुख कर रही हूं, आप ही के पार्टी के विधायक हैं जिनके घर पर हमला हुआ, प्रतिक्रिया आप लोगों की तरफ से अब तक नहीं आई। कर्नाटक में कुछ समय पहले तक तो आप ही लोगों की सरकार थी, उसके बावजूद आ, इतना ठंडा रवैया।
आ, क्या चाहती हैं प्रीति जी? हम लोग हम लोग कानून की बात करें या भारतीय जनता पार्टी की तरीके से भड़काने की बात? देखिए, तीन बातें है। नंबर एक, आदमी की पोस्ट आई है, वो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है।
हम्म
जिस आदमी की पोस्ट है और जिस तरीके के I T cell पे वो काम कर रहा है, जिस तरीके से उसमें विवादित टिप्पणियां पहले से उस पोस्ट पर की है, जिसको ये कहा जा रहा है कि हम हमारे विधायक का भतीजा है, तो वो अपने आप में भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है आपके सामने। और भारतीय जनता
मतलब आप उसको बीजेपी का कार्यकर्ता बता रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी के कार्यकर्ता था, उसने पोस्ट डाला ताकि हमला हो तो विधायक का नाम सामने आ जाए। शिवम, जवाब देना चाहेंगे आप?
बिल्कुल देना चाहूंगा। देखिए, बड़ी बड़ा इंटरेस्टिंगली आपने अपने आप को इस चीज से बचा लिया कि ठीक है, आप क्या चाहते हैं कि हम भारतीय जनता पार्टी की तरह से भड़काऊ बयान दें या फिर सिचुएशन को कानून के लिहाज से चलने दें।
नहीं, मैं तो मेरी पहले पूरी बात हो जाए तो ज्यादा बेहतर।
जब दिल्ली में ये तमाम चीजें हुई तब तो आपने ये नहीं सोचा, जब दिल्ली की जनता पूरी सड़कों पर थी तब तो आपने ये नहीं सोचा कि इस देश में क्या हो रहा है, जब कश्मीर में रोज सिचुएशन होती है तब तो ये आपको भड़काऊ बयान नहीं लगता, तब तो आप भीम और मीम का बहुत लंबा चौड़ा एक इतिहास बताते हैं। लेकिन आज आप चुप क्यों हैं? क्योंकि आपको पता है कि दूसरी तरफ जो शांतिप्रिय समुदाय है उसने किस तरह की चीजें एग्जीक्यूट की हैं। और मेरा सवाल ऋषि मिश्रा जी से भी है, जो एक हजार जो एक हजार लोग जो एक हजार लोग इकट्ठे हुए उनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, कोई जिम्मेदारी नहीं है, सिर्फ पुलिस की जिम्मेदारी है।
नहीं नहीं शिवम जी, मैं यहाँ पे आपको, शिवम मैं आपको भी रोकना चाहूंगी, शिवम शिवम मैं आपको भी रोकना चाहूंगी।
जी
शिवम सुनिए, आपको भी रोकना चाहूंगी। आप भीम और मीम का जब हवाला दे रहे हैं और आपने जिस समुदाय को लेकर सवाल किया, एक तस्वीर हमने भी देखी है, विधायक के घर के बाहर हनुमान मंदिर है, वहां ह्यूमन चेन बना करके उस मंदिर को बचाया गया है।
Can I respond?
तो
बिल्कुल बिल्कुल
मैं जवाब दे देता हूं, मैं जवाब देखिए मैं देखिए
ऐसे कम से कम हम उस समुदाय के ऊपर सीधे टारगेट नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल सही,
हर एक अच्छे व्यक्ति का सम्मान है, लेकिन मुस्लिमों से मुस्लिमों
दीप्ति जी ने सही कहा।
मैं आ रही हूं आपके पास में।
ने चेन बनाकर मंदिर को बचाया, किस भीड़ से? जो मुस्लिमों डोमिनेटेड भीड़ थी। यह हास्यास्पद नहीं है अपने आप में।
जी
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जब मैं खास तौर पर एक समुदाय में और खास तौर पर उसमें भी बात करता हूं तो मैं उन कट्टरपंथियों की, इस्लामिस्टों की बात करता हूं जो इन चीजों को अंजाम दे रहे हैं। आप मुझे एक चीज बताइए, एक हजार लोग एक घंटे में वहां पर पहुंच गए, अगर यही भीड़ हिंदुओं
जी
आवाज आप क्यों रोक रहे?
की होती तो आज यहां पर जो मेरे प्रवक्ता कांग्रेस के बैठे हुए हैं वो किस तरह से चिल्ला रहे होते और ऋषि मिश्रा जी किस तरह से चिल्ला रहे होते, लेकिन अभी चुप है।
सुरेंद्र जी जवाब देना चाहेंगे? ये सुरेंद्र जी जवाब देना चाहेंगे? अभी ये जिस तरह के एलिगेशंस लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि पहले तो आप उनका साथ देते नजर आते थे, क्योंकि आप लोगों को सेक्युलर का जो टैग लगाया गया है वो तो खुद को अपने आप से हमेशा से इसको दूर करते रहे हैं। अब जब मैंने उनसे ये बात पूछी कि हनुमान मंदिर तो इसी समुदाय ने बचाया है, उसका जवाब इन्होंने नहीं दिया, लेकिन फिलहाल जो आरोप आप पर लगे हैं उसका आप जवाब देंगे?
हाँ बिल्कुल, हम तो हर बात का जवाब देंगे। कांग्रेस तो आजादी से लेकर के, आजादी से पहले से लेकर के आज तक सारे सवालों का जवाब देती आई है और देती रहेगी।
हम्म सर कल खामोश रह गए ना आप लोग, कल से लेकर आज तक बहुत ज्यादा प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिली मुझे।
कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी
किसी सोशल मीडिया पर कांग्रेस के किसी दिग्गज नेता का कोई ट्वीट नहीं दिखा इस तरीके से।
नहीं, सुरेंद्र सिंह राजपूत जी से एक सवाल है यदि आपका परमिशन।
दो बातें
ऋषि मिश्र जी कुछ पूछना चाह रहे हैं आपसे, सुरेंद्र जी जवाब दीजिए।
सुरेंद्र जी, मेरा सवाल ये है, यदि कांग्रेस के विधायक के वो भतीजे हैं, जैसा मीडिया मीडिया में आ, आ, ये न्यूज खबर आ रही है, तो विधायक ने क्यों नहीं एफ आई आर अपने भतीजे पे किया? कि यदि भतीजे ने कुछ आपत्तिजनक पोस्ट डाला फेसबुक पे तो विधायक की ये जिम्मेवारी थी, क्योंकि वो संवैधानिक पद पे हैं। संवैधानिक पद पे बैठे हुए लोगों की क्या जिम्मेवारी नहीं है?
तो
यदि उनके परिजन, यदि भतीजे हैं या जो भी रिलेशन में लगते हैं, क्या उनको ये एफ I R नहीं करवाना चाहिए था?
बिल्कुल आपकी अब दो बातें मैं प्रीति पांडे जी से थोड़ा सा एक अनुरोध करूंगा कि मेरे जवाब को पूरा होने से पहले कृपया करके बीच में ना टोकें।
जी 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 बिल्कुल
अगर आप बीच में टोक देती हैं तो मेरे मेरा सवाल भी अधूरा रह जाता है और उसके बाद फिर पूरक सवाल आता है।
सर, पहले जवाब तो दीजिए सर, मौका पूरा दे रहे हैं आपको, आप बोलिए।
नहीं, मौका दे रही हैं आप, एहसान नहीं कर रही हैं, मौका मुझे, हाँ ठीक है ना।
नहीं नहीं सर, आप बताएं, आप अपना पक्ष रखें।
हाँ, बस दो बातें बड़ी स्पष्ट रखिए। नंबर एक कि वो बात आदमी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है, बाकायदा उसकी फेसबुक प्रोफाइल से क्लियर है, ये बात अपने आप में सत्य है। दूसरी बात ऋषि जी ने कही, निश्चित तौर पर समय मिलता तो विधायक भी एफ I R जरूर करते, समय नहीं मिल पाया इसलिए विधायक ने एफ I R नहीं की, इस बात से मैं सहमत हूं।
हम्म
तीसरी बात जो मैं भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता महोदय जो बातें कर रहे हैं कि यहां था वहां था, इन लोगों की पुरानी आदत हो गई है कि पहले दंगा भड़काते हैं, पहले भड़काऊ पोस्ट डालते हैं, दूसरे के धर्मों के बारे में इन लोगों को उल्टा सीधा लिखने में, खाली आ, मुस्लिम धर्म का ही नहीं किसी भी धर्म का।
हम्म
अब जब इनको हिंदू धर्म के बारे में उल्टा सीधा लिखना होता है तो फेक प्रोफाइल किसी मुसलमान के लड़के की बना देते हैं ये लोग। इनकी I T cell के ट्रॉल के लोग जो है किसी फेक प्रोफाइल किसी दूसरे धर्म की
सर तो आज
मैं
बना
तो उसका अपना
जवाब देना
देते हैं। इनका
अकाउंट था
चाहूंगा,
इनका काम जो है,
ना, मैं वही तो पूछ रही हूँ। शिवम आपको जवाब देना चाह रहे हैं।
मैं जवाब देना।
जी शिवम, कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
प्रीति पांडे जी, पूरी हिंदुस्तान की मीडिया और जो इंटरनेशनल मीडिया है उसने भी इस विषय को उठाया है। उसके इतर राष्ट्रीय चैनल पर बैठकर एक ऑफिशियल प्रवक्ता इस तरह से झूठ बोल सकते हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
त्यागी की बात का सम्मान कीजिए और और हाँ बिल्कुल पूरी तरीके से मैं कहता हूं इस बात को, और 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 पूरी
मतलब आपकी इंटेलिजेंस अगर इतनी स्ट्रांग है तो कल ही आकर जनता को बता देते ना। कल से आज शाम तक समय आ, कोई बहाना कोई मिला नहीं था क्या आपको बताने के लिए, जो आज पांच बजे आप कहते हैं कि ये बी जे पी के कार्यकर्ता थे?
हाँ ये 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 मेरे ख्याल से तरीके की भाषा का इस्तेमाल सरकार आपकी,
मैं सीधा सवाल है आपसे, नहीं नहीं मैं चीखना चिल्लाना नहीं चाहता, मेरा आपसे सीधा सवाल है कि कल से आज शाम पांच बजे तक आपको कोई डिफेंस नहीं मिला था क्या अपने विधायक के साथ में,
ये बड़ा मसला हो जा रहा है। क्या आप मॉडरेटर हैं या शिवम त्यागी
नहीं शिवम जी,
जो आपने आज इसको कार्यकर्ता बता दिया भारतीय जनता पार्टी का?
नहीं।
चलिए, ये तो सारी चीजें कि वो बी जे पी के हैं या फिर कांग्रेस के विधायक के।
ये शिवम त्यागी ये शिवम त्यागी या इस, इस प्रोग्राम को चला रहे हैं या प्रीति पांडे चला रही है?
सुरेंद्र जी, मैं आ रही हूं आपके पास, दोबारा आ रही हूं। मैं ये पूछ रही हूं कि पुलिस ये काम कर लेगी, ये तो स्पष्टता के साथ बता देगी, क्योंकि नवीन भी जो हैं, जिसको आरोपी बताया जा रहा है, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। अब मुजम्मिल पाशा को भी गिरफ्तार किया गया है। इस पूरे मामले में पी एफ आई का नाम भी सामने आया है और आपको ध्यान होगा कि दिल्ली दंगों में पी एफ आई का नाम किस तरीके से आया, प्लानिंग, एग्जीक्यूशन। क्या हम ये माने कि बेंगलुरु को दिल्ली की तरह ही दहलाने की, हिंसा का भेंट चढ़ाने की कोशिश की गई? आ, सबसे पहले सुरेंद्र जी आप ही के पास आ रही हूँ, क्योंकि आप कहते हैं आपको समय नहीं मिल पा रहा, तो सबसे पहले आप ही का रिएक्शन लेना चाहूंगी, इसको किस तरीके से आप कहते हैं?
हाँ, तीन बातें यहां पर देखिए। पहली चीज, बेंगलोर में सरकार किसकी है, ऋषि मिश्रा जी को भी ध्यान रखना होगा, शिवम त्यागी जी को भी ध्यान रखना होगा। बेंगलोर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार के अधीन में पुलिस, और जिस तरीके से वहां पर दंगा भड़का, तो इसके लिए अगर कोई सोलली रिस्पॉन्सिबल है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार वहां पर सोलली रिस्पॉन्सिबल है।
हम्म हम्म ठीक है।
उनके ही कार्यकर्ता ने दंगा भड़काया, उनके ही कार्यकर्ता ने पोस्ट डाली, इस बात से हम सब सहमत।
हम्म
अब इसके बाद कांग्रेस के ऊपर जो आप आरोप लगा रहे हैं, तो उस आरोपों का स्पष्ट रूप से प्रतिकार इसलिए है कि कांग्रेस पार्टी न, न तो कांग्रेस पार्टी की सरकार ना कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता।
हम्म
तीसरी बात, अब एस डी पी आई के जो लोग पी एफ आई की बात कर रहे हैं, ये सरकार का निर्णय है कि सरकार जिसको भी, जो लोग भी दोषी हो उनके खिलाफ इतनी कठोरतम कार्रवाई करे, दंगे के मुखालिफ इतनी कठोरतम कार्रवाई करे कि दोबारा उन लोगों की कमर सीधी ना हो सके।
जी हम्म
हमारा बड़ा स्पष्ट आरोप का मानना है,
चलिए, अभी अभी आप तो ये आपने तो कह दिया कि सीधे तौर पर कि भाई वो कांग्रेस का कार्यकर्ता तो है नहीं, कांग्रेस से उसका कोई लेना देना नहीं है, बीजेपी पर आपने आरोप लगाया और साथ ही साथ आपने पुलिस की खुफिया तंत्र के ऊपर भी सवाल खड़े किए हैं।
नहीं देखिए देखिए
शिवम, आ, ये जो कह रहे हैं कि वो बीजेपी का कार्यकर्ता है, हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है।
दोनों के कारण इस तरीके के दंगे के लोगों को समर्थन करती।
सुरेंद्र जी अब तो हो गया, अब तो दूसरे को सुन लीजिए ना, तभी तो पता चलेगा ना भारतीय जनता पार्टी की क्या साइड है। देखिए एक चीज बहुत क्लियर है,
अरे मुझे तो पता है ना
सर
वो
शिवम त्यागी जी, जो
उन्हें बोलने दीजिए, सर आपको समय
अब
आप लोगों का
दिया,
सुरेंद्र जी फिर मैं आपके ऊपर
जहरीला रवैया है
सर आपको समय दिया, अब उन्हें बोलने दीजिए ना, आप आप सुन लीजिए, आपको फिर आपके पास मैं आऊंगी, आप इनका पक्ष भी सुन लें।
बोलूंगा वो बेहतर नहीं होगा ना। मैं मानता हूं आप इंडिफेंसिबल को डिफेंस कर रहे हैं, बट सुन लीजिए फिर भी। देखिए प्रीति जी बात बहुत साफ है, इनके विधायक के भतीजे हैं, चीजें बिल्कुल क्लियर है, पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया है, आगे की कार्रवाई जरूर होगी।
हम्म हम्म
आपने कह दिया कि ठीक है दिल्ली में भी भारतीय जनता पार्टी का ही हाथ था और यहां पर भारतीय जनता पार्टी ही जिम्मेदार है। आप मुझे एक चीज बताइए, विधायक तो आप ही के हैं ना, भतीजे तो उन्हीं के हैं। कल से आकर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट आपने दिया हो, खुद आपके विधायक की आज की ऑडियो, आपके विधायक की ऑडियो क्लिप है, मिस्टर मूर्ति ने आज ही एक ऑडियो क्लिप जारी किया है कि जो भी होगा वो सलाखों के पीछे जाएगा, दोनों समुदाय शांति से रहें।
नहीं, अब तो वो मान ही नहीं रहे ना, अब तो वो मान ही नहीं रहे हैं
वो खुद मान रहे हैं इस बात को कि हां उनके भतीजे ने पोस्ट की है और यह मामला कांग्रेस से एसोसिएटेड है।
जी।
वो अलग बात है कि आप नहीं मान रहे। दूसरा, आप मुझे एक चीज बताइए, बार बार जो आप कहते हैं कि मैं समुदायों की तरफ क्यों लेकर चला जाता हूं, आप मुझे बताइए, कश्मीर में चलो सेना थी, दिल्ली में चलो कपिल मिश्रा थे, पेरिस में चलो चार्ली एब्दो था, अब यहां पर कौन है?
तो ये रही
अब यहां पर कौन है? यहां तो आप ही के विधायक हैं साहब। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि कार्रवाई सब पर होगी, जो भी कोई इस दंगे को भड़काने में काम करेगा।
देखिए, कार्रवाई तो होनी ही चाहिए। जो तस्वीर हमने देखी, ऋषि मिश्रा जी मिश्रा जी भी हैं।
त्यागी इस तरीके
ऋषि जी, जो सवाल मैंने किया पीएफआई को लेकर के, इससे तो इनकार नहीं कर सकते ना, चाहे ये बोले कि कांग्रेस का है या बीजेपी का है, ये हकीकत है कि जिस तरीके से बंगलुरु बीती रात जली है वो तस्वीर परेशान कर रही है।
दीप्ति
अब ऐसे में पीएफआई का एंगल तो कोई नहीं नकार सकता। आप एक प्रतिक्रिया दें, उसके बाद ओपी सागर जी भी हमारे साथ जुड़ गए, उनके पास भी मैं जाऊंगी। पहले
दीप्ति दीप्ति जी, चाहे कोई भी हो, देश के सामाजिक समरसता से कोई भी खिलवाड़ करता हो, चाहे एक्स वाई जेड किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, सख्त से सख्त, कठोर से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म
ये तेरा मेरा के चक्कर में देश के सामाजिक समरसता को मत खत्म कीजिए, चाहे वो सुरेंद्र सिंह राजपूत हो या शिवम त्यागी हो।
बिल्कुल।
यदि नवीन बीजेपी से जुड़े हुए हैं या कांग्रेस से जुड़े हुए हैं या कांग्रेस के विधायक के भतीजे हैं, कोई भी विधायक से उनका कनेक्शन साबित होता है तो कांग्रेस को भी कार्रवाई करनी चाहिए।
हम्म घटना तो हुई है ना, घटना तो हुई है, वही तो वही बात है कि घटना से यहां पर सीधे तौर पर पल्ला झाड़ लिया गया।
यदि बीजेपी से जुड़े हुए नवीन जी तो बीजेपी को भी कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि किसी को हक नहीं है देश के सामाजिक समरसता
ओपी सागर जी
प्रीति
से खिलवाड़ करने।
पूर्व आईपीएस हैं।
जी दस सेकंड मुझे बीच में दे दीजिए, मैं दस सेकंड दे दीजिए, मैं I just finish it.
अब मैं आ रही हूं शिवम आपके पास। ओपी सागर, चलिए पहले आप बोले,
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि अगर वो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है तो अभी तक आ, करीब अठारह घंटे हो चुके हैं। यहां पर सुरेंद्र सिंह जी उसका कोई मेंबरशिप सर्टिफिकेट लेकर बैठे होते। हम कह रहे हैं कि आपके विधायक के भतीजे हैं, हम कॉन्फिडेंट हैं, आपके सामने कह रहे हैं, पूरे नेशनल मीडिया कह रहा है, इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है। आप मुझे बता दीजिए, कोई एक प्रूफ आपके पास हो उससे साबित कर दीजिए, सीधा है।
चलिए
ये पॉलिटिकल ट्रोल से कुछ नहीं होने वाला।
यहां पर देखिए सुरेंद्र जी, जिस तरीके से शिवम ने सीधे तौर पर एक बार फिर से कहा, सोशल मीडिया से लेकर के बाकी तमाम सभी प्लेटफॉर्म्स पर ये तथ्य तो सामने आ रहे हैं कि वो विधायक के भतीजे हैं। आप कह रहे हैं वो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, आप क्या इस तथ्य से भी इनकार कर रहे हैं कि वो विधायक के भतीजे हैं?
देखिए रिलीज,
और दूसरी बात, वो भारतीय जनता पार्टी का सदस्य है, भारतीय जनता पार्टी का सदस्य हमारी पार्टी के विधायक का भतीजा है। और ये रही सारी पोस्ट, और आप अगर नहीं देख सकते आपको अभी वो भी भेज देता हूं, सारा भेज देता हूं एक बार। और शिवम त्यागी जी उसके बाद बताएं पर माफी मांगे, और भारतीय जनता पार्टी ने यह दंगा अपनी सरकार के अंतर विरोधों को बचाने के लिए किया है, ऐसा हमारा स्पष्ट आरोप।
देखिए यहां पर जी
सुरेंद्र जी सुरेंद्र जी देखिए, मैं आपको एक चीज आ, कहना चाहता हूं, बताना चाहता हूं। भारतीय जनता पार्टी एक संगठन है, उसका कार्यकर्ता बनने के लिए एक प्रॉपर प्रोसीजर है। ये कोई Nehru and family private limited नहीं चल रहा कि कोई भी अपने आप को लिख दे कि मैं भारतीय जनता पार्टी का हूं तो वो भारतीय जनता पार्टी का हो गया। अट्ठारह घंटे से ज्यादा का समय हो चुका है। अगर आपके पास कोई क्रेडिबल एविडेंस हो, आप ही के विधायक के तो भतीजे थे, अगर वो कार्यकर्ता भी थे भारतीय जनता पार्टी के तो मांगकर लेकर आ जाते, दिखा देते वो पेपर, मैं भी मान लेता।
भाई वो तो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं यहां पर। चलिए मैंने सारी बातें मान ली कि कांग्रेस का कार्यकर्ता, बीजेपी का कार्यकर्ता, ये पुलिस बखूबी बता देगी।
लेकिन
येदियुरप्पा जी फेल हो गए, इंटेलिजेंस उनका फेलियर है। जो मैं पहला सवाल कर रही थी उसी पर मैं दोबारा आ रही हूं।
जी
हजार लोग एक साथ नहीं इकट्ठा हो जाते। अभी मैं पहले ओपी सागर जी का रुख कर लेती हूँ क्योंकि पूर्व आईपीएस हैं, वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि इस तरह की स्थिति से कैसे निपटा जाता है। सागर साहब, पहले तो आपका स्वागत है। आ, सर मैं सवाल ये पूछना चाह रही हूँ कि बंगलुरु में जो कल घटना हुई, कहा गया एक घंटे के अंदर पोस्ट हुआ और एक घंटे के भीतर हजारों की संख्या में लोग पहुंचते हैं, पुलिस स्टेशन को निशाना बना देते हैं, विधायक के घर को निशाना बना देते हैं, आगजनी होती है, सैकड़ों लोग जख्मी हो जाते हैं, कुछ लोग मारे भी जाते हैं जवाबी कार्रवाई में। इसे हम इंटेलिजेंस फेलियर माने या वाकई ऐसा हो जाता है कि एक घंटे के अंदर कोई पोस्ट है जो इतना ट्रिगर कर देता है कि भीड़ सैकड़ों की तादाद में सड़कों पर इकट्ठी हो जाती है? इकट्ठा होने के लिए भी तो कुछ समय चाहिए ना।
आपकी बात बिल्कुल सही है। देखिए, ऐसा नहीं है कि एकदम ऐसी परिस्थितियां बन जाती हैं।
हम्म
ये एक, एक तो पहले से थोड़ा बहुत असंतोष रहा होगा ज़रूर, और वहाँ की लोकल जो पुलिस है वो पहले से ये चीज़ें नहीं समझ पाई होगी। और ये घटना जो है, कोई भी घटना हो जाती है उसका रिएक्शन इतना इंस्टेंटेनियसली, इसमें ऐसा रिएक्शन हो जाए, इतने सारे लोग निकल आए, इसका मतलब कि एक जन आक्रोश पहले से ही वहाँ थाने चौकी के प्रति था, पुलिस के प्रति था। उसका रीज़न कुछ भी हो सकता है, पॉलिटिकल भी हो सकता है, नॉन पॉलिटिकल भी हो सकता है, लेकिन कुछ ना कुछ ज़रूर थे।
सर, इसे हम ऐसे भी तो समझ सकते हैं जैसे दिल्ली में अगर बात की जाए, सर मैं रोक रही हूँ बीच में, दिल्ली में शाहीन बाग का जब प्रकरण सामने आया था तो वो रातों रात इकट्ठा नहीं हुई थी भीड़। सी ए ए और एन आर सी के मुद्दे को लेकर के धीरे धीरे लोगों का हुजूम इकट्ठा होना शुरू हुआ था।
जी
या फिर अगर जो दिल्ली में हमने बाकी दंगे भी देखे थे जो जनवरी और फरवरी के महीने में, उसमें बाकायदा प्लानिंग हुई थी, समय लगा था, जो अब इन्वेस्टिगेशन में आ रहा है, चार्जशीट में तमाम चीजें सामने आती हैं, पूरा एक प्लानिंग हुआ था।
बिल, बिल्कुल।
क्या हम यहाँ पर भी ये माने कि प्लानिंग पहले से चल रही थी, सब चीजें वेल प्लान्ड थी? क्योंकि जैसा कि आप खुद भी कह रहे हैं कि ऐसा होता नहीं है अक्सर कि अचानक से विद इन वन आवर आपने एक पोस्ट किया, वो पोस्ट इतना ट्रिगर कर जाए कि भीड़ इकट्ठी हो, उसके बाद पुलिस स्टेशंस को आग के हवाले कर दिया जाए, विधायक के घर को आग के हवाले कर दिया जाए, सैकड़ों गाड़ियां आग में जला दी जाएं, कई लोग जख्मी हो जाएं, क्योंकि पुलिस को भी समय नहीं मिला। ये हकीकत है, साजिश ना समझे हम इसे।
देखिए, ऐसा कुछ ऐसी जगह होती है जैसे छोटा सा एक्सीडेंट मान लीजिए हो जाता है, गांव में हो जाता है, गांव वाले सब इकट्ठे होकर दौड़ पड़ते हैं।
हम्म जी सर, बेंगलुरु की बात कर रहे
और इसी तरीके से मोहल्लों में भी
सर
हैं
कहीं पर
सर की बात है।
सर, हम बेंगलुरु की बात कर रहे हैं,
ऐसी एक विशेष, मैं
और दस बजे जी
हम बेंगलुरु की बात कर
बेंगलुरु की बात कर
प्रीति जी
रहे हैं सर, हाईटेक
रहा हूँ, शहर
प्रीति जी प्रीति जी
शहर है, माना कि
में
मैं इसमें
आपस में सोशली
शहर में जो है
एक एक पॉइंट जोड़ना चाहूंगा कि सुबह दस रात दस बजे ये घटना होती है,
कनेक्टेड हैं।
बिल्कुल शहर में एकदम जाकर मोबिलाइज करना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन ये तो जरूर है कि वहाँ कुछ ना कुछ हालात ऐसे जरूर थे जिसकी वजह से एकदम लोग जो है
फिर सुबह आज सुबह फिर दोबारा मॉब जाके विधायक के घर पे हमला हमला करती है। तो कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर का तो मामला तो है ही।
जी हम्म
एजिटेट होकर सामने आ गए। तो और उनको मोटिवेट कैसा किया गया ये तो खैर जांच में पता चल जाएगा, वहाँ के जितने टावर्स हैं उनकी परीक्षा हो जाएगा, कौन का किन किन ने कॉल करके किन किन को संपर्क किया और उन्होंने तुरंत, तो घंटे दो घंटे में ऐसा नहीं है कि इस तरीके की भीड़ इकट्ठी की जा सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं की जा सकती, थोड़ी बहुत तो की जा सकती है, लेकिन हज़ार पाँच सौ की भीड़ भी इकट्ठा होने में अगर एक घंटा लगता है तो वो बहुत ज़्यादा दिखाई पड़ती है, खासतौर से शहरों में।
साठ पुलिसकर्मी घायल हैं।
तो इसलिए मैं मोबिलाइज किया गया है और आ भी सकती है, नेचुरल है, लेकिन जांच में ये कारण मालूम करने पड़ेंगे कि आखिर कौन लोग थे, इनके पीछे कौन थे।
हम्म
और एक हमें स्थानीय पुलिस की भूमिका इस मामले में जरूर देखनी चाहिए कि ऐसा क्या वो है जो इतना ज़्यादा असंतोष स्थानीय पुलिस के विरुद्ध है।
हम्म
तो ये होना नहीं चाहिए था, इसलिए ये जो वहाँ सीनियर।
हालांकि इस पूरे मामले में पुलिस ने चौबीस घंटे से भी कम समय के अंदर दो लोगों को, जो अहम लोग हैं इस पूरे हिंसा को लेकर के, उन्हें तो सलाखों के पीछे कर दिया है, तकरीबन डेढ़ सौ के आसपास की गिरफ्तारी हुई है। ऋषि मिश्रा जी हमारे साथ मौजूद हैं। ऋषि जी, जिस तरीके से चौबीस घंटे से भी कम समय के अंदर पुलिस का जो एक्शन रहा है, हालांकि शुरुआत में कहा गया कि इंटेलिजेंस फेलियर था या फिर समय ही नहीं मिला, अब जिस तरीके से स्थिति को कंटेन करने की कोशिश की जा रही है, आपने हालांकि सवाल किया है कि रात में हुआ समझ में आता है, सुबह भी दोबारा हुआ, आप पुलिस को कितना क्रेडिट देंगे?
जी जी
क्या ये माने कि आपके पॉइंट से तो ऐसा लग रहा है कि पुलिस ने होने दिया, होते रहने दिया कि चलिए पहले कर लीजिए उसके बाद करते हैं राजनीति?
दे, देखिए इस देखिए ये ये तो जांच का विषय है कि लापरवाही कहाँ हुई, लेकिन आप यदि प्रथम दृष्टया इस, इस चीज़ को देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये लापरवाही या इंटेलिजेंस फेलियर तो है ही, या जो सीनियर I P S अधिकारी बैठे हैं वो भी हमारे बात से एग्री करेंगे।
हम्म
मान लीजिए मैं सहारा ऑफिस में बैठा हूँ और यहाँ पे कोई घटना रात में दस बजे हो जाता है तो यहाँ का जो लोकल थाना होगा वो आके तुरंत उसको उस, उस घटना को कंटेन करेगी और फिर वह वही वही मॉब सुबह में आके सहारा ऑफिस में आके हमला कर दे तो कहीं ना कहीं वहाँ के लोकल पुलिस लोकल पुलिस लोकल पुलिस है, कहीं ना कहीं ये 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 फेलियर है वहां पर।
जी हम्म बिल्कुल। चलिए, तो आपके हक में बात करें सुरेंद्र जी, सुरेंद्र जी, मिश्रा जी आपके हक में बात कर रहे हैं, जो आप कह रहे थे कि पुलिस ने काम नहीं किया, पुलिस तो उनकी ही है, सरकार अभी बी जे पी की ही है, तो हम ये क्यों ना माने कि पुलिस ने ये घटना होने दी?
कॉल को होल्ड पर रखा है, कृपया लाइन पर बने रहें। The person you are speaking.
हाँ, हाँ, बिल्कुल सिंपल सी बात।
सुरेंद्र जी को हमारी आवाज नहीं जा रही है,
हाँ, हाँ, हम तो हम, हम खुद नहीं, हम तो मार के भगा देते हैं उसको।
सुरेंद्र जी की शायद हमारी आवाज नहीं जा रही है। शिवम जी, आरोप आप पर भी है। देखिए, यही चीज मैं पूछ रही थी कि पुलिस का इंटेलिजेंस फेलियर जो है ये तो दिखता है, और जो नाकामी अभी ऋषि जी ने बताया कि सुबह भी हुई है ये घटना, हिंसा दोबारा हुई।
मंत्री जी ने खुद कहा, सुनियोजित कहा है मंत्री जी ने।
देखिए देखिए आ, मुझे लगता है जिस तरह की ये सोच है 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 तो ठीक है, उसको बदलना पड़ेगा कहीं ना कहीं।
<laughs>
वो बेहद जरूरी है कि हम जिस तरह से जो विक्टिम है उनकी तरफ जो उंगलियां उठाकर शुरू हो जाते हैं और जो दंगाई है जो भड़का रहे हैं उनके ऊपर बात ही नहीं है।
हम्म जी
उनके लिए सिर्फ एक ही लाइन है दोनों के पास, चाहे ऋषि मिश्रा जी हो चाहे सामने कांग्रेस प्रवक्ता हो, कि सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म
अरे भाई, जो कर रहा है उसका भी कोई सेंस है कि नहीं? अगर किसी ने आपत्तिजनक पोस्ट किया तो आप जाकर थाने में कार्रवाई करेंगे ना।
देखिए, गिरफ्तारी तो हो गई है।
एजिटेटेड भीड़ हुई, एजिटेटेड भीड़ थी,
अरे भाई गिरफ्तारी कब हुई है?
ये
आप वहां
अरे भैया
एक ऐसा
पर सुन लीजिए,
गिरफ्तारी कब हुई है?
ये एक ऐसा मुद्दा
एजिटेटेड भीड़ थी, वहां
अरे
है
पर पहुंचे, एफ I
गिरफ्तारी कब हुई है?
जो शोर अब शांत नहीं होगा, अभी
R कराते। अरे एफ I R कराते ना,
अरे भैया गिरफ्तारी कब हुई है?
जांच शुरू हुई है।
एफ I R कराते, आप
जब आपको
आप लोग सभी
एफ I R कराते।
मालूम है साठ
देखिए, जब
मेहमान स्टूडियो में आए,
से ज्यादा
आप बोल रहे थे मैं बीच में
ये एक ऐसा मुद्दा
साठ से
बोला नहीं,
है जो विवाद
ज्यादा पुलिसकर्मी घायल हुए
एफ I R करानी
अब खत्म नहीं होने
हैं,
चाहिए थी ना जाके।
वाला है। वो कहते हैं
और ये जो मानव
साठ से ज्यादा।
हमारा नहीं है, ये कहते हैं हमारा नहीं है।
श्रृंखला की बात चल रही है, वो जो मानव श्रृंखला की बात चल रही है जिसने मंदिर को बचाया है, उसका भी मैं बता देता हूं, वो वीडियो रात।
बहरहाल पुलिस कार्रवाई जारी है। इस बीच बड़ी बहस में आज के लिए फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, सहारा प्रणाम।